हेलो दोस्तो क्या हाल है आपके आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप medicine का नाम देखकर उसका use कैसे पता करें अगर आप medical student है आपको दवायों का नाम याद रखने में problem होती है तो इस वीडियो को आप last तक जरूर देखें और किसी भी medicine का use जानने से पहले उसका नाम देखकर आप use उसका तभी जान पाएंगे कि ये drugs कौन सी category से बिलॉग करती है उस category या फिर उस medicine class का use क्या है तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे बिल्कुल detail में बिल्कुल basic से तो ये सारी चीज़ करें और last तक जरूर देखें तो medicine का नाम and use पता करने से पहले हम कुछ basic चीज़ों के बारे में जान लेते हैं हर medicine में जो common चीज़े होती है वो prefix, root, word and suffix ये चीज़े अगर आपको समझ में आ गई तो आपको medicine का नाम देखकर use पता करने में काफी जादा आसानी होगी तो medicine medicine में सबसे ज़्यादा suffix use होते हैं तो अगर हम बहुत सारे medicine के suffix याद कर लेंगे तो हमें उसका use अपने आप पता चल जाएगा तो सबसे पहले हम suffix जान लेते होता क्या है suffix कुछ नहीं है simply कोई भी word है उसके जो last के letter है उसको हम suffix बोलते हैं अगर आप example देखे बीटा अगर आपको इन दोनों का common है अगर आपको इन दोनों के अलावा किसी भी ड्रक्स या किसी भी मेडिसीन में एसोन suffix दिखता है मतलब की word के last letter असोन होते हैं तो आपको उसकी कटेगरी कॉर्टिको स्टिरोइड होगी अब आपको कॉर्टिको स्टिरोइड के बारे में नहीं पता है तो वो भी जान लीजिए कॉर्टिको स्टिरोइड होता क्या है क्या काम करती है अगर हम कॉर्टिको स्टिरोइड की सीधे एक word में यूज जाने तो कॉर्टिको स्टिरोइड तो आपको नहीं पता है तो बहुत सारी जो सूजन होती है आपकी बॉड़ी में वो फिर अलर्जिक रेक्शन की वजह से हो या किसी और रीजन से हो तो उस उस केसे में आप को इस्टिरोइड ड्रक्स यूस कर सकते हैं इसके नाम से आपको इस्टिरोइड दिख रहा होगा त इन तीनों में आप एक common चीज़ देख पा रहे होंगे, अगर आपने याद कर लिया, तो आप आसानी से बता रहे होंगे, कि इस drugs की जो class या category है, वो cortico steroid है, और ये inflammatory treatment के लिए use होती, तो अब हम बात करते हैं, अपने अगले medicine की या एक नए suffix की, तो जो हमारा अगला suffix है, वो है, अगर आप कुछ दवाईयों के example या फिर medicine के example देखें, तो एवाना फिल, सिल्डेना फिल, टेडला फिल, एंड वर्डेना फिल, इन चारों के last में एक common चीज़ या फिर जो आपको suffix common दिख रहा होगा, अगर आपको किसी भी दवाईय में अफिल दिखता है, तो आपको देखते ही जान जाना है, तो अगर हमको फॉस्फोड आइस्टिरेस इनिवीटर का यूज पता हो या फिर mechanism of action पता होगा, तो हमें पता चल दाएगा कि ये दवाईयां किस लिए use होती है, तो बात कर लेते हैं इसके use के, इसके mechanism की, फॉस्फोड आइस्टिरेस इनि जो पेनिस होता है, वहाँ की smooth muscles को relax कर देते हैं, जिसकी वज़े से वहाँ पे blood circulation जो होता है, वो fast हो जाता है, और genital organ पेनिस में erection cause होता है, तो ये दवाई जो use होती है, ये medicine जो use होती है, वो erectile dysfunction को treat करने के लिए use होती है, तो आज के हम last suffix के बारे में बात कर लेते हैं, और suffix और prefix से related पूरी series आने वाली है, तो आप please channel को subscribe करके जरूर रख ले, तो जो हमारा अगला suffix है वो है bycin, अगर आप कुछ medicines के example देखेंगे तो dexo rubicin, epirubicin, ida rubicin and well rubicin, आपको इन 4-5 medicines में जो एक common suffix या common letter दिख रहे होंगे last के वो bycin है, अगर आपको किसी भी medicine के last में bycin दिखता है, तो वो आपको देखके याद कर लेना है कि यह anti-neuoplastic drugs है और जिसकी category anti-neuoplastic cytotoxic agent है, new plastic जो term होता है, वो cancer के लिए use होता है, तो वहीं जिसमें anti जुड़ा हुआ है, तो मतलब cancer के against में, मतलब कि cancer को treat करने के लिए जो medicine used होती है, उसे आप anti-neuoplastic या फ treatment में use होती है, तो hopefully ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत helpful रही होगी, इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत help मिल पाई होगी, अगली वीडियो आपको किस topic पे चाहिए और इस वीडियो से related अगर आपको कोई problem रहती है, तो आप हमें comment section में बता सकते हैं, और इस series की पूरी video आने वाली है, पूरी series आने वाली है, तो please channel को subscribe करके रख लें, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share करें इस video को, thank you